क्या आप जानते हैं कि तलाक से पहले कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जिन्हें अगर आपने नहीं पहचाना तो वह आपके रिश्ते को ख़त्म कर देती हैं। तो इस वीडियो में मैं उन तीन गलतियों के बारे में बताऊंगा जो आपके रिश्ते को तबाह कर सकती हैं। क्या आप अपने रिश्ते को ऐसे मोड़ पर ला करके छोड़ सकते हैं? अगर नहीं तो फिर इस वीडियो को अंत तक देखें। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि वो कौन से कारण हैं जिनकी वजह से आप गलतियां करते हैं और उन्हें कैसे हटाया जा सकता है जिससे आपका रिश्ता बच सके। ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से कुछ आसान उपाय भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा जिन्हें अपना करके आप अपने रिश्ते को मजबूती प्रदान कर सकते हैं। अगर आपने इस जानकारी को नज़रअंदाज कर दिया तो मुझे लगता है कि इसके बाद आपको ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा पछताना पड़ सकता है। तो पति और पत्नी दोनों एक दूसरे पर शक करने लगते हैं और इस शक की खाई इतनी गहरी हो जाती है कि उसको पार कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। संतान के उत्पन्न होने के बाद भी वैवाहिक जीवन में कटुता पैदा करता है कि पति पत्नी में से कोई भी एक या दोनों गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करें। नमस्कार, मैं ज्योतिषी r h Soni पिछले 41 वर्षों से यंत्र मंत्र तंत्र रत्न दान दक्षिणा पूजा पाठ होम हवन जप तप और रुद्राक्ष के द्वारा लोगों की समस्याओं का समाधान करता आ रहा हूं। इन दिनों तलाक के मामलों में लगातार वृद्धि हो रही है। इसके पीछे कई सामाजिक कारण होने के साथ-साथ भी ज्योतिषीय दृष्टिकोण से भी कई कारण बहुत ही महत्वपूर्ण पाए जा रहे हैं। शादी के पहले पति और पत्नी यानी लड़के और लड़की की जन्म कुंडली का गहन विश्लेषण इस बात को निश्चित कर सकता है कि इनके वैवाहिक जीवन की स्थिति कहाँ तक चलेगी और कब तक ठीक रहेगी या पूरे जीवन तक ठीक रह सकती है। भले ही आप प्रेम विवाह कर रहे हों या लोगों की सहमति से शादी कर रहे हों, लेकिन मेरा ये मानना है कि ज्योतिषी की सलाह के बगैर शादी का कोई भी फैसला न करें। और अगर कर रहे हैं, करना ही है, प्रेम विवाह करना है, आपसी सहमति से विवाह करना है, तो ज्योतिषी सलाह लेकर के उसमें होने वाले दोषों की शांति करके फिर आपको विवाह करना चाहिए। तलाक की स्थिति में न केवल परिवार टूटता है बल्कि इसका बच्चों पर भी बहुत ही गहरा और नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जिसके बाद भावनात्मक जख्मों को मिटाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ऐसे समय में जब आपके वैवाहिक जीवन की शुरुआत हो रही हो या विवाह के बाद तलाक की स्थिति निर्मित होती जा रही हो, दोनों में मनमुटाव होता जा रहा हो, दोनों पति पत्नी में मतभेद बढ़ता जा रहा हो, पारिवारिक क्लेश बढ़ता जा रहा हो, ऐसे समय में ज्योतिषीय दृष्टिकोण से जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना अति आवश्यक हो जाता है। जन्म कुंडली के विश्लेषण करने पर यह पाया जाता है, कुछ अशुभ ग्रहों का सप्तम में बैठना या जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर अशुभ ग्रहों की दृष्टि का होना, दो ग्रह या दो से अधिक क्रूर ग्रह या एक ही क्रूर ग्रह किसी दूषित राशि में, पाप राशि में बैठ गए हों सप्तम घर में, या जन्म कुंडली में मंगल का दुष्प्रभाव बढ़ गया हो, जैसे जन्म कुंडली में पहले घर में मंगल हो जाए, चौथे घर में मंगल हो, सातवें घर में, आठवें घर में, बारहवें घर में मंगल हो, या सप्तम का मालिक आठवें घर में बैठ गया हो या बारहवें घर में बैठ गया हो, ऐसी स्थिति में तमाम कोशिशों के बावजूद भी जीवन में एक ऐसा समय आता है जब पति पत्नी को दोनों को ये लगने लगता है कि अब हमारी शादी नहीं चल पाएगी। लेकिन ऐसी स्थिति में ही ज्योतिषीय परामर्श आपको काम आते हैं। ग्रहों की दूषित परिस्थितियां देख करके विद्वान ज्योतिषी आपको राह दिखलाता है और उन ग्रहों की शांति करके या उन ग्रहों का उपाय करके उन ग्रहों के पूजा अनुष्ठान करने के बाद, या कुछ ऐसे अनुष्ठान होते हैं जो जन्म कुंडली के संपूर्ण पापों को नष्ट कर देते हैं, ऐसे अनुष्ठान करवा करके अपने वैवाहिक जीवन को सफल बनाया जा सकता है। अब मैं उन तीन गलतियों के बारे में आपको बताता हूं जिन तीन गलतियों के कारण व्यक्ति के वैवाहिक जीवन टूटने के कगार पर पहुंच जाते हैं। तो उसमें सबसे पहली गलती है क्रोध एवं अहंकार। क्रोध और अहंकार व्यक्ति के अंदर से उत्पन्न होता है, लेकिन वह अशुभ ग्रहों के कारण होता है और वह अशुभ ग्रह होते हैं सूर्य और मंगल। सूर्य और मंगल दोनों ही सत्ता के कारक हैं। दोनों ही ग्रह अगर पति या पत्नी की जन्म कुंडली में, किसी के भी जन्म कुंडली में सप्तम भाव में अगर स्थित हों और अपनी पूरी जवानी पर हों, बाल पर न हो, बालपन पर न हो, वृद्धावस्था में न हो, यानी 10 डिग्री से 20 से 22 डिग्री तक के बैठे हों दोनों ग्रह, तो ये आदमी के अंदर कूट कूट करके अहंकार, यानी जो हूँ मैं हूँ या मेरी बात ही सही है, इस बात को लेकर के विवाद उत्पन्न होता है और यह अहंकार शादी के टूटने तक पहुंच जाता है। इसलिए सूर्य एवं मंगल की स्थिति भी शादी को तोड़ने के लिए बहुत अहम भूमिका निभाती है। तो शादी के पहले या शादी हो चुकी है आपकी, तो आप स्वयं देख लें कि आपके परिवार में अगर मनमुटाव चल रहा है पति पत्नी में, तो इसमें किसी न किसी ग्रह की भूमिका होगी और उसकी शांति अवश्य करवा लेना चाहिए। दूसरा कारण है अलगाव एवं दूरी। दूरियां पैदा होती हैं आपस में, जिसकी वजह से धीरे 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 दूरियां इतनी बढ़ती जाती हैं तो खाई गहरी होती जाती है और दोनों ही एक दूसरे से नफरत करने लगते हैं। और इसके बीच में आता है राहु या केतु। राहु या केतु यदि जन्म कुंडली के सप्तम भाव में बैठे हैं, चाहे पति के हों चाहे पत्नी के हों, तो जिसके भी सप्तम भाव में बैठा हुआ राहु और केतु है, वह अपने ऊपर पर्दा डालने की कोशिश करता है कि हमारे बारे में हमारी पत्नी या हमारा पति जान न पाए, लेकिन वह इस तरह से पर्दा डालता है कि वो सामने वाले को पता लगने लगता है कि उससे कुछ छिपाया जा रहा है और वही जो बात है वो संशयात्मक हो जाती है, संदेहास्पद बात हो जाती है। उस संदेह को लेकर के अगर सूझबूझ वाले लोग हैं तो उसको संभाल लेते हैं, अगर सूझबूझ मन में नहीं है तो पति और पत्नी दोनों एक दूसरे पर शक करने लगते हैं और इस शक की खाई इतनी गहरी हो जाती है कि उसको पार कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है और यह धीरे धीरे तलाक के कगार पर ले जा कर के खड़ी कर देती है। तीसरा जो प्रमुख कारण है वह भी ग्रहों के कारण ही है, लेकिन शादी के बाद, विवाहोत्तर, विवाह के बाद पर पुरुष से या पर स्त्री के साथ संबंध होना, इसमें भी व्यक्ति की गलती नहीं होती, यानी आपकी गलती नहीं होती। ग्रह इस तरह से बैठे होते हैं जिसमें शुक्र की अहम भूमिका होती है। ऐसी स्थिति में शुक्र सातवें हों, आठवें हों, बारहवें हों या तीसरे घर में कर्क राशि के बैठे हों, ऐसी स्थिति में शुक्र अगर निर्बल है, शुक्र दुर्बल है, कमज़ोर है या उसके ऊपर पाप ग्रह की दृष्टि है, तो आप ये जान लीजिए विवाह के बाद किसी न किसी प्रकार से आप ये समझ सकते हैं कि मानसिक संबंध बनता है या आपके साथ भावनात्मक संबंध बनता है, शारीरिक संबंध बनता है, लेकिन विवाह के बाद किसी न किसी के साथ आपके संबंध निर्मित होते हैं और वह संबंध एक ऐसा संबंध बन जाता है कि जिससे अपने परिवार की तरफ आप ध्यान न दे करके उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं और उस ध्यान के बंटने के कारण आपकी मानसिक स्थिति का पत, परिवार को पता चलने लगता है और धीरे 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 एक दूसरे से मनमुटाव शुरू होता है और यह मनमुटाव झगड़े का रूप ले लेता है और वही झगड़ा तलाक का कारण बनने लगता है। तो अब मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से वो ग्रह हैं और कौन से वो कुंडली के भाव हैं जो तलाक के कारण बनते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो घर होता है वो सप्तम घर होता है। जन्म कुंडली का सातवां घर पार्टनर का होता है, यानी लाइफ पार्टनर का। और इस घर में कोई पाप ग्रह अगर बैठ जाता है, कोई दुष्ट ग्रह बैठ जाता है, अशुभ ग्रह बैठ जाता है या अच्छा ग्रह बैठा है, अशुभ राशि में बैठा है, तो भी व्यक्ति की वैवाहिक ज़िंदगी खराब हो जाती है और उसे कभी भी यह नहीं मालूम पड़ता कि हमने शादी की जिस सुख के लिए वो सुख कभी भी प्राप्त हुआ। वह व्यक्ति बुढ़ापे तक ही अपनी तकदीर को कोसता चला जाता है कि भगवान ने न जाने कैसे हमारे ग्रह नक्षत्र बिठाए थे कि हमारी शादी ऐसे व्यक्ति या ऐसे स्त्री से हुई है जिसमें हमें पूरी ज़िंदगी सुख नहीं मिला और बगैर सुख के हम जीते चले जा रहे हैं। दूसरा ग्रह जो है शुक्र है। शुक्र ग्रह सातवें, आठवें या बारहवें भाव में बैठा हो या सप्तम भाव में निर्बल बैठा हो शुक्र प्रेम का कारक होता है, रोमांस का कारक होता है, वैवाहिक जीवन के सुख का कारक होता है और ऐसी स्थिति में अगर शुक्र ही कमज़ोर हो जाए या किसी पाप ग्रह के साथ बैठ जाए, दूषित ग्रह के साथ बैठ जाए, किसी दूषित भाव में बैठ जाए, तो ऐसे भाव में ऐसे दूषित ग्रहों के साथ बैठ करके शुक्र अपने रोमांस को ख़त्म कर देता है। उसकी ज़िंदगी से रोमांस, प्रेम और जो एक अंदर से भाव उठता है किसी के लिए, विचार उठते हैं प्रेम व्यक्त करने के लिए, वो ख़त्म हो जाता है और धीरे धीरे वैवाहिक जीवन की स्थिति बहुत ही ख़राब हो जाती है। तीसरा है सूर्य। सूर्य सप्तम भाव में हो या लग्न भाव में, दोनों ही स्थितियों में वह अहंकार और क्रोध को बढ़ावा देता है। अहंकार और क्रोध ये बिना मतलब का होता है, छोटी-छोटी बातों पर भी होने लगता है, चाहे वो स्त्री की कुंडली में हो, पुरुष की कुंडली में हो, किसी भी दूसरे बहाने को लेकर के तीसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप करके अपने क्रोध को व्यक्त करने की भावना बन जाती है और यह नियमित होती रहती है। छोटी-छोटी बातों को लेकर के दोनों में टकराव होता रहता है और स्थिति यहाँ तक बन जाती है कि लोगों के समझाने के बावजूद बात समझ में नहीं आती, क्योंकि सूर्य सत्ता का कारक बैठा हुआ है जन्म कुंडली के लग्न में और सप्तम में, तो हमारा अधिकार पूर्ण रूप से मिलना ही चाहिए, जबकि अधिकार मिला हुआ है, उसके बावजूद भी ये लगता है कि हमारे पास कुछ नहीं है और यही टकराव का कारण बनता है। चौथा है मंगल ग्रह। मंगल ग्रह क्रूर ग्रह में आता है और उसमें भी वैवाहिक जीवन को बहुत ही कष्टमय बना देता है। मंगल लग्न में बैठा हो, चतुर्थ भाव में बैठा हो, सप्तम में बैठा हो और बारहवें में बैठा हो या आठवें में बैठा हो, ऐसी स्थिति में मंगल का क्रूर होना स्वाभाविक हो जाता है। जब वो किसी नीच राशि में अपनी बैठ गया हो या पाप ग्रह के साथ बैठ बैठ गया हो, क्रूर ग्रह के साथ बैठ गया हो, तो और भी उत्पात मचा देता है ज़िंदगी में, वो मानसिक उत्पीड़न पैदा पैदा करता है, जिसके कारण क्रोध की भावना अत्यधिक बढ़ती रहती है, अहंकार बढ़ता रहता है। उसको लगता है कि जो कुछ भी हूँ इस परिवार का मुखिया मैं ही हूँ, मेरी बात लोग मान करके चलें, चाहे वो पत्नी हो, पति हो, कोई भी, वो किसी की बात को मानने से इनकार कर देता है और किसी का एहसान भी नहीं मानता, इसलिए उसकी ज़िंदगी में हमेशा टकराव की स्थिति बनी रहती है। पांचवा ग्रह है केतु, जो संतान के उत्पन्न होने के बाद भी वैवाहिक जीवन में कटुता पैदा करता है। वैवाहिक जीवन में संतान को लेकर के विवाद अगर आपके परिवार में हो रहा है तो पति या पत्नी की कुंडली में केतु कहीं दूषित भाव में बैठा होगा या सप्तम भाव में क्रूर ग्रह के साथ बैठा होगा। क्रूर ग्रह तो खुद है वो, लेकिन और भी दूसरे क्रूर ग्रह के साथ बैठा होगा या किसी नीच ग्रह की दृष्टि पड़ रही होगी या नीच राशि में बैठा होगा केतु, तो ऐसी स्थितियों में वैर भाव का उत्पन्न होना स्वाभाविक है और यह व्यक्ति की ज़िंदगी में तलाक के कारण तक लेके जाता है। छठवां सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो दशा की बात है। जन्म कुंडली में जब आपकी छठवें, आठवें या बारहवें घर के ग्रह की दशा चल रही हो या सातवें घर की दशा चल रही हो, उसमें षष्ठेश की अंतर्दशा हो, अष्टमेश की अंतर्दशा हो, द्वादशेश की अंतर्दशा हो, इसके कारण व्यक्ति के जीवन में उत्पन्न होता है एक अलग भाव, जिसे उसे अपने लाइफ पार्टनर के प्रति देखने का नज़रिया बदल जाता है। उसके अंदर एक उत्पात का मन बनता है, किसी न किसी कारण को लेकर के विवाद पैदा होता है और यह विवाद दशानाथ के कारण, अंतर्दशानाथ के कारण, प्रत्यंतर दशानाथ के कारण भी वैवाहिक जीवन में कटुता पैदा होती है और ये तलाक तक लेकर के चले जाते हैं। अब मैं आपको कुछ उपाय की तरफ लेकर के जाता हूँ। जो लोग अपनी ज़िंदगी में अपने लाइफ पार्टनर का बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं, उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और अपने रिश्ते को किसी भी प्रकार से टूटने से बचाना चाहते हैं, उन्हें यह कुछ छोटे उपाय करके अपनी ज़िंदगी में अपने रिश्तों को टूटने से बचाना चाहिए। और मैं ये कहूँगा कि किसी भी स्थिति से गुजर रहे हों, आपके लाइफ पार्टनर हैं, आपने दोनों के साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं, फिर छोटी-छोटी सी बातों के कारण जो विवाद उत्पन्न होता है उसके कारणों को ढूंढ करके उस कारण को निवारण कर दिया जाए तो फिर आप दोनों से अच्छा कोई नहीं हो सकता। तो सबसे पहली बात आती है कि अगर आपके वैवाहिक जीवन में कटुता उत्पन्न हो रही हो तो पहला उपाय ये करना चाहिए कि आप दोनों को, पति पत्नी को, शिव मंदिर में जा कर के नौ सोमवार जल अर्पण करने के बाद सफ़ेद फूल चढ़ा करके नाग केसर अर्पण करना चाहिए और वहाँ पर धूप दीप से दोनों लोगों को मिल करके भगवान की आरती करने के बाद वहाँ बैठें और दोनों पति पत्नी मिलकर के ओम नमः शिवाय का जाप करें। यह क्रिया नौ सोमवार करें और अधिक करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी। दूसरा उपाय यह है कि पति पत्नी में से कोई भी एक या दोनों गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करें, क्योंकि गौरी शंकर रुद्राक्ष शिव और पार्वती का कारक माना जाता है, जिस पर शिव और पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त रहता है। और ऐसे में शिव और पार्वती की जोड़ी जिस तरह से हमेशा के लिए अच्छी थी और भगवान के स्वरूप में आप दोनों के पति पत्नी की जोड़ी गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करने के बाद अच्छी रहेगी, दोनों के अंदर प्रेम उपजेगा और दोनों अच्छी ज़िंदगी निर्वाह कर सकेंगे। इसके साथ ही जन्म कुंडली में किसी भी पाप ग्रह, जैसा कि मैंने बताया है, इस तरह के पाप ग्रहों की दृष्टि हो, पाप ग्रह सप्तम भाव में बैठे हों तो उनकी शांति जरूर करवा लें। इससे आपके जीवन में शांति आएगी और आपका जीवन बहुत ही अच्छा हो जाएगा। इसी के साथ जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाने या मुझसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। क्लिक करके आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं।
इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, लाइक करें, शेयर करें। आपके कोई विचार हों तो कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके भेज दें ताकि मैं आपको उसका जवाब दे सकूं, आपको समाधान मिल सके। नमस्कार, धन्यवाद।